Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 3 of chapter 7, Mutual Fund of class 10th FMM. So बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रही हूँ बिकॉज कॉलेज की क्लासेस चल रही थी तो ज़्यादा टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो अभी हम पढ़ने वाले हैं हमारा पार्ट थ्री और इसको देखते रहिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लो गाइस, क्योंकि आगे भी मैं वीडियो बनाती ही रहूँगी। ठीक है, चलो अब शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक है। देखो पहले हमने इसका पार्ट दो, जो दो पार्ट किए हैं उसमें हमने थोड़ा थोड़ा कवर कर लिया है। अब जो बचा है इसको आज वाले चैप्टर में will finish. What are the rights that are available to a mutual fund holder in India, मतलब कि इंडिया में जो Mutual Fund holder है उसको क्या क्या राइट्स होते हैं। ठीक है, तो सेबी के रेगुलेशन के हिसाब से अगर देखें तो एक इन्वेस्टर को क्या क्या राइट होते हैं जिसने Mutual Fund में पैसा लगा रखा है, भी देखते हैं। रिसीव यूनिट सर्टिफिकेट। अब देखो Mutual Fund का मतलब ऐसा नहीं होता कि कोई ऐसा कुछ है, Mutual Fund में ही सिक्योरिटीज मतलब सब कुछ आती है, तो उसका एक एक पर्टिकुलर यूनिट खरीदते हैं। तो जिस भी जो भी इन्वेस्टर, जो भी एक particular investor if he is buying, if he or she is buying mutual fund, तो उसको यूनिट सर्टिफिकेट मिलता है या फिर उसके अकाउंट का स्टेटमेंट मिलता है छः वीक के अंदर अंदर। ठीक है, तो उसको पता चल जाता है कि भाई हमने ये वाला Mutual Fund खरीदा है। Receive information about the investment policies, investment policies के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है, इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स के बारे में, और फाइनेंशियल पोजीशन उस Mutual Fund की कैसी है और इसके बारे में हमें सब कुछ पता चल जाता है, इन्फो पता चल जाती है। तो सबसे पहले हमारा आ गया यूनिट सर्टिफिकेट, उसके बाद information about the investment policies, उसके बाद आगे आ जाते हैं तो ये हमारा इधर ये क्या लिखा हुआ है कि receive dividend within 30 days of their declaration and receive the redemption repurchase proceeds with within third, uh, 10 days from the date of repurchase। मतलब कि आपको 30 दिनों के अंदर जैसे डिक्लेयर होता है कि डिविडेंड मिलेगा, उसके 30 दिनों के अंदर अंदर ही आपको डिविडेंड मिल जाएगा। और अगर आपने रीपर्चेज किया है तो आपको 10 दिनों तक उसका पैसा भी मिल जाएगा। The trustees shall be bound to make such disclosures to the unit holders as are essential in order to keep them informed about any information which may have an adverse bearing on the investment. मतलब जो ट्रस्टीज हैं, मतलब कि एक तरीके से हो सकता है कंपनी का मालिक है जैसे कि, तो उसको जो भी ट्रस्टीज हैं जिनके Mutual Fund है उसको जो यूनिट होल्डर है उसको सारे डिस्क्लोजर, उसको सारी इन्फो देनी है about any investment policy regarding that particular mutual fund जो कि उस इन्वेस्टर ने खरीद रखा है। 75% of the unit holders uh, with the prior approval of SEBI can terminate the AMC of the fund. AMC क्या है? Asset management company होना चाहिए। तो मतलब कि क्या बोल रहे हैं कि 75% जो यूनिट होल्डर्स हैं अगर उन्होंने सेबी का प्रायर अप्रूवल ले लिया है तो वो टर्मिनेट कर सकते हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनी को।
अब हमारा सिक्स पॉइंट आ जाता है, 75% of the unit holders can pass a resolution to wind up the scheme. मतलब जो भी स्कीम चल रही है उसको ख़त्म करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, 75% अगर यूनिट होल्डर्स अगर मिल के रेजोल्यूशन पास करें तो इस, उस स्कीम को ख़त्म किया जा सकता है। और वो स्कीम मैंने अपने आपको पिछली वीडियोस में पढ़ा रखी है, अगर आपने वो देख लिया है तो देख, ठीक है, नहीं देखा तो देख लो। An investor can send complaints to SEBI who will take up, uh, take up the matter with the concerned mutual fund and follow up with them uh, till they are resolved. मतलब कि अगर कोई भी Mutual Fund इन्वेस्टर को if he is having any problem तो वो सेबी से कंप्लेन कर सकता है और सेबी उसके मैटर में uh, देखेगी, उसको चेक करेगी जब तक कि वो सॉल्व नहीं हो जाता। अब आ जाते हैं हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, that is what is a fund offer document. अब फंड ऑफर डॉक्यूमेंट क्या होता है, इसमें बहुत ही सिंपल है। फंड ऑफर डॉक्यूमेंट एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो कि that provides all information you could possibly need about a particular scheme and the fund launching that scheme. मतलब कि एक आप इसको एक प्रोस्पेक्टस की तरह समझ सकते हो, जैसे ये, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, तो मतलब जहाँ पे, अ, उस जो पर्टिकुलर स्कीम चल रही है जिसके अंडर में आपने Mutual Fund खरीदा है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन, अ, उसको इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। तो ऐसा जो डॉक्यूमेंट होता है फंड ऑफर डॉक्यूमेंट, मतलब उसको प्रोस्पेक्टस भी आप कह सकते हो उसी तरीके का। That way, before you put in your money, you are well aware of the risks, etc. involved. This has to be designed in accordance with the guidelines stipulated by SEBI, and the prospectus must disclose details about. Fund offer document का ही मतलब एक तरीके से, अ, प्रोस्पेक्टस होता है, ये आपको पता ही होगा अगर आपने पहले मेरी, अ, चैप्टर 3 और 4 देखा है तो। तो मतलब ये बोल रहा है कि फंड ऑफर डॉक्यूमेंट उसी तरीके से बनना चाहिए जैसे कि, अ, गाइडलाइंस दे रखी है सेबी ने। तो उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए, अगर आप कोई, अ, कोई अब अगर आपने कोई इन्वेस्टर को अगर आप, अ, फंड ऑफर डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करा रहे हो तो क्या क्या इन्फो उसके अंदर होनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट के ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए, risk factors and special consideration, मतलब कि कितना रिस्क हो सकता है, कितने एक्सपेंसेस हो सकते हैं, क्या किस तरीके का पर्टिकुलर मतलब, अ, किस किस तरीके का ये फंड है, guidelines in how to invest, organisation and capital, and capital structure, tax provision होना, अ, क्या रहेगा रिलेटेड टू ट्रांजैक्शन, सब कुछ, और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो ये वाली जो सारी इंफॉर्मेशन है ये, अ, होनी चाहिए किसमें, फंड ऑफर डॉक्यूमेंट में, जो कि प्रोवाइड करते हैं किसको, इन्वेस्टर को, किस कौन से इन्वेस्टर को, that is a mutual fund holder. अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, that is what is active fund management. अब ये Active Fund Management क्या चीज़ है, तो क्या लिखा है यहाँ पे, when investment decisions of the fund are at the discretion of a fund manager and he or she decides which company, instrument or class of assets the fund should invest in based on research, analysis, market news etcetera, such a fund is called as an actively management fund. अब यहाँ तक ही आप पढ़ लोगे तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो मैं आपको इसे बता देती हूँ, अभी तो मैंने सिर्फ इसको पढ़ा है।
ये बोल रहा है जब when you are going to invest your money and आप उस मनी को किसके डिस्क्रिप्शन पे लगाओगे, डिस्क्रिप्शन मतलब विल, मतलब किसकी इच्छा पे लगाओगे, फंड मैनेजर। फंड मैनेजर जैसे कि मान लो कि आप Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो, ठीक है, आप मेरे पास आए, I am an expert, uh, in the stock market and, uh, particularly in Mutual Fund. तो आप मेरे पास आए, आपने मुझसे बोला कि भाई मुझे पैसे लगाने हैं, तो मैंने बोला कि ठीक है, I will do the research, I will do the analysis of market and I will, uh, check the market news about particular mu-, uh, Mutual Fund. Then आप उस किसी भी पर्टिकुलर, uh, कंपनी में अपना पैसा लगाना। तो किसके डिस्क्रिप्शन पे ये सारा काम हुआ? मेरे डिस्क्रिप्शन पे। और हु आई एम, मैं हूँ एक फंड मैनेजर, ठीक है। तो अगर फंड मैनेजर के, मैनेजर के डिस्क्रिप्शन पे काम होता है, फंड मैनेजर अगर रिसर्च, एनालिसिस, मार्केट न्यूज़ को देखकर परख कर बताता है कि आपको किस जगह पैसा लगाना है, तो उस फंड को बोलते हैं Active Fund Management. उस मैनेजमेंट को बोलते हैं Active Fund Management. और इस, इस फंड को क्या बोला जाता है? फंड को बोला जाता है एक्टिवली मैनेज्ड फंड, ठीक है। The fund buys and sells securities actively based on change perception of investment from time to time, based on the classification of shares with different characteristics. Active investment managers construct different portfolio. मतलब कि जितने भी शेयर के क्लासिफिकेशन होते हैं अलग-अलग टाइप के, जो आपने पिछले, अ, पिछली वीडियोस में पढ़े होंगे, जो थर्ड चैप्टर में हमने पढ़े थे सारे, उन सब के हिसाब से अलग-अलग तरीके से पोर्टफोलियो बनाया जाता है। जो, अ, the two basic investment styles prevalent among the Mutual Funds are growth investing and value investing. तो दो तरीके के इन्वेस्टमेंट स्टाइल हमें दे रखे हैं कि, अ, कौन से तरीके के, अ, स्टाइल हो सकते हैं जिनसे हम अपना पैसे को इन्वेस्ट कर सकें। ये स्टाइल फैशन वाला स्टाइल नहीं है, एक, अ, एक मेथड, एक तरीका, एक वे, ठीक है। अब आ जाते हैं इस पर, growth investing style. Growth investing, uh, investing style क्या है? The primary objective of equity investment is to obtain a capital appreciation. अब यहाँ पे आपको भी पता चल रहा है कि जब आप इक्विटी में पैसा लगा रहे हो तो आपका मेन मकसद है कि आपका कैपिटल अप्रिसिएट हो, आपका कैपिटल अप्रिसिएशन हो, मतलब आपकी कैपिटल ग्रो करे। A growth manager looks for companies that are expected to give above average earning growth, where the manager feels that are earning prospects and therefore the stock prices in future will be even higher. मतलब if a growth manager is thinking like that कि द, इस ये जो कंपनी है कि ये मुझे it can give me more returns than any other company, तो मैं उसमें पैसा लगा दूंगी तो ग्रोथ होगा। कैपिटल एप्रिसिएशन को आप यहाँ पर याद रखो, ये जो टर्म है ना कैपिटल एप्रिसिएशन, इसको याद रखोगे तो ग्रोथ इन्वेस्टिंग, अ, स्टाइल जो है वो अपने आप ही समझ में आ जाएगा कि इक्विटी इन्वेस्टिंग, अ, इन्वेस्टमेंट का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव कैपिटल एप्रिसिएशन होता है। और जब कोई ग्रोथ मैनेजर, अ, एक ऐसी कंपनी ढूंढ रहा होता है जो कि आपको अबव एवरेज अर्निंग दिला सके आपकी इक्विटी में, आप वहाँ पे पैसा लगाओगे तो वो हो गया कि आपने एक ग्रोथ इन्वेस्टिंग स्टाइल को अपनाया है ताकि आपका कैपिटल एप्रिसिएशन हो, ठीक है। एक तो ये बात होती है। दूसरी बात क्या होती है, दूसरा तरीका ये होता है कि हम ऐसे जगह पे पैसा लगाएं, value investment style. Value investment style का मतलब है कि अभी तो ये वाला जो फंड जो चल रहा है, ये मैंने एक वैल्यू मैनेजर जो, एक तो ग्रोथ मैनेजर था जो कि मैंने आगे बताया, अभी मैं क्या बता रही हूँ, वैल्यू मैनेजर। तो वैल्यू मैनेजर कौन होता है, जो कि ऐसी कंपनी को ढूंढता है जो कि करंटली अंडर वैल्यूड हो। मतलब कि मान लो कि कोई कंपनी अभी इस टाइम पे अंडर वैल्यूड चल रही हो, but you haven't, you have thought about it earlier कि भाई ये जो कंपनी है ये आगे जाएगी, मतलब कि अभी नहीं जा रही है, that doesn't matter, but yeah it will grow in later times, तो आप उसमें पैसा लगा दो। तो आप क्या कह रहे हो, आप अपने फंड का वैल्यू बढ़ा रहे हो, ठीक है, आप वैल्यू बढ़ा रहे हो, आप ये नहीं देख रहे कि आपको अभी कैपिटल एप्रिसिएशन होगा या नहीं होगा, बट अभी आप क्या कर रहे हो, वैल्यू बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। समझ में आ गया होगा आई होप। और अगर कोई भी डाउट आता है तो कमेंट में पूछ लिया करो गाइस, पूछ, पूछने आपको वैसे भी आपको पता है, जितने भी लोग मुझसे पूछते हैं तो अगर मैं देख लेती हूँ तो मैं तुरंत ही जवाब भी दे देती हूँ। What is passive fund management? अब Passive Fund Management क्या होता है, देखो अभी मैंने आपको क्या बताया, Active Fund Management बताया, अब ये क्या आ गया, Passive Fund Management। सिंपल है, बहुत सिंपल है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम की कोई बात ही नहीं है। पहले हमने क्या पढ़ा, Active Fund Management, जिसमें क्या होता है, रिसर्च करता है fund manager. Passive Fund Management में फंड मैनेजर कोई नहीं होता, ठीक है, फंड मैनेजर नहीं होता है, जो इन्वेस्टर होते हैं वो ही अपने आप से research, analysis and market news को they check out and then they invest their money, तो मतलब ऐसा होता है, ठीक है। अभी मैं यहाँ से, यहाँ से पढ़ना शुरू करूंगी, ये तो सारा एक्टिव के बारे में दे रखा है। There are mutual funds that offer index funds whose objective is to equal the return. मतलब कि ऐसे Mutual Fund भी होते हैं जो कि इंडेक्स फंड ऑफर करते हैं, जिनका एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि आपके रिटर्न को एक सिलेक्ट मार्केट इंडेक्स के इक्वल में लाना है। मतलब कि मैं बोल रही हूँ कि मेरा एक, एक, एक Mutual Fund है जो कि इंडेक्स फंड प्रोवाइड करा रहा है, एक ऑफर कर रहा है, उसमें आप पैसा लगाओ तो मार्केट के इंडेक्स के बराबर ही आपको पैसा मिल जाएगा। तो इस तरीके का जो फंड, जो such funds follow a passive investment style, मतलब कि तुरंत नहीं बढ़ता, तुरंत कुछ नहीं बढ़ता, बट टाइम लगता है, इट टेक्स टाइम। और ये जो पैसा लगाने वाले जो लोग हैं, they do not analyze companies, markets, economic factors and they narrow down on stocks to invest in. Analyze नहीं करते हैं और उसके बाद एकदम से पैसा लगा देते हैं। Instead they prefer to invest in a portfolio of stocks, मतलब कि एक स्टॉक का पोर्टफोलियो मिल जाए उस पर पैसा लगाने की ये लोग ज़्यादा सोच, ज़्यादा सोचते हैं, such as the Nifty index. मतलब कि आप ये समझ लो, इसमें ज़्यादा आगे पढ़ाने की कोई वो है नहीं, इसको आप खुद ही पढ़ लेना अगर आपको ज़्यादा समझ में नहीं आए तो। बाकी इसमें यही है कि फंड मैनेजर नहीं होता है, इसमें इन्वेस्टर ही रिसर्च करके अपना पैसा वगैरह लगाते हैं।
ठीक है, बस इसमें इतना ही है। I don't think कि इस पर ज़्यादा टाइम हमें लगाना चाहिए। अब आ जाते हैं what is an ETF। अब ETF क्या है इसको एक बार समझ लो। और हाँ गाइज, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मैंने क्वेश्चन बैंक बनाया है class 10th के लिए। अगर आपने वो अभी भी नहीं खरीदा तो उसको ले लो, उसको ले लो, उसका, उसका जो वीडियो का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आई बटन में भी मिल जाएगा। तो वहाँ पर आप देख भी सकते हो कि किस तरीके के क्वेश्चंस मैंने उस वीडियो में डाले हैं, और आपको Answer Book भी फ्री मिलेगी उसमें एकदम, एकदम से, और थर्टी रुपीज़ इसका प्राइस कर दिया गया है। आप उसको ले लो, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि, अ, अगर मतलब कि आप मार्केट में जाके सैम्पल पेपर अगर लोगे भी तो वो डेढ़ सौ दो सौ तक का आएगा। और आई अभी तक मेरी इन्फॉर्मेशन में ऐसा कुछ भी नहीं है कि FMM का कोई सैम्पल पेपर मार्केट में लॉन्च्ड है, तो इसीलिए हमने वो कोशिश करी। अगर आपको पसंद आए वो वीडियो में देख लो, अगर आपको अच्छा लगे तो ही आप लो, ठीक है। अभी चलो शुरू करते हैं हमारे ये नेक्स्ट वाला टॉपिक जो है हमारा व्हाट इज एन ETF। अब ETF क्या होता है, आप इसको ध्यान से पढ़ते हैं। Think of an exchange traded fund as a mutual fund that trade like a stock. एक एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के बारे, एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। तो ये एक एज अ Mutual Fund होता है जिसको स्टॉक की तरह ही ट्रेड किया जाता है। Just like in index fund, ETF क्या होता है, ETF रिप्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट करता है बास्केट ऑफ स्टॉक्स को। मतलब कि ऐसा लगता है कि जिस तरीके से निफ्टी में बहुत सारी कंपनीज हैं, उस तरीके से एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जो है उसमें भी बड़े सारे स्टॉक्स होते हैं जिसमें आप पैसा लगा सकते हो। बट ये एक Mutual Fund नहीं है। ये Mutual Fund के चैप्टर में आपको ETF पढ़ाया जा रहा है, but it isn't a mutual fund, it trades just like any other company on a stock exchange. ETF को भी उसी तरीके से ट्रेड किया जाता है जिसकी और, और अदर, अ, जो कंपनीज होती हैं स्टॉक एक्सचेंजेस में, हम उनमें ट्रेडिंग करते हैं इस तरीके से ही, बट ये Mutual Fund नहीं होता। Unlike a mutual fund that has its net asset value calculated at the end of each trading day, an ETF price changes throughout the day. अब यहाँ पर एक, एक मार्क में, अगर वन मार्क में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि Mutual Fund और ETF में आप अंतर बताओ, तो कैसे बताओगे? कैसे बताओगे? ऐसे बताएंगे हम कि जो, अ, जो Mutual Fund है उसका जो वैल्यू निकलता है वो नेट एसेट वैल्यू के हिसाब से एंड एक जो ट्रेडिंग डे का जब एंड होता है तब निकाला जाता है। बट अगर when it comes to ETF, exchange traded fund, तो that is उसका क्या चक्कर है, उसका है price changes throughout the day. मतलब एक इंडेक्स में जैसे प्राइस चेंजेस होते हैं उस तरीके से इसमें भी पूरे, पूरे दिन में चेंजेस आते रहते हैं, फ्लक्चुएशंस होती रहती है सप्लाई और डिमांड में। और it is important to remember that while ETFs attempt to replicate the return on indexes, there is no guarantee that they will do so exactly. मतलब कि ETF अगर अटेम्प्ट करता है कि जो इंडेक्स पे जो रिटर्न आ रहा है उसको दोबारा रेप्लिकेट कर दे, तो ऐसा नहीं है कि वो दोबारा उसी प्राइस पर पहुंच जाएगा। By owning an ETF, you get the diversification of an index fund plus the flexibility of a stock. अगर आप एक ETF खरीदते हो तो आपको डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है अपने इंडेक्स फंड में और एक फ्लेक्सिबिलिटी भी मिल जाती है। Because ETFs trade like stocks, you can short sell them. मतलब ETF जो है, एक जो ट्रेड है, ETF के संग जो ट्रेड है लाइक स्टॉक्स, आप उसको शॉर्ट सेल कर सकते हो, आप उसको आराम से खरीद सकते हो, बेच सकते हो, मार्जिन दे सकते हो, परचेज कर सकते हो लिटिल एज वन शेयर, ऐसे भी आप कर सकते हो, मतलब एक शेयर भी उसमें से बेच सकते हो। Another advantage is that the expense ratios of most ETFs are lower than that of average mutual fund. मतलब कि जो ETF पे जो एक्सपेंस आता है तो अगर हम देखें तो वो बहुत ही कम होता है in comparison to mutual fund. When buying and selling ETFs, you pay your broker the same commission that you would pay on any regular trade. अगर आप एक ब्रोकर की, if you are taking, uh, taking help of a broker in order to buy the ETF, तो आपको उतना ही पेमेंट करना पड़ेगा, आपको उतना ही, uh, उसको, uh, ब्रोकरेज देना पड़ेगा जितना आप रेगुलर ट्रेड में देते हो। सो दैट इज़ इट। आपका ये चैप्टर अभी ख़त्म हो गया है यहाँ पर। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, share करना अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर आपको नेक्स्ट भी वीडियोज़ अगर आपको चाहिए तो। Okay, so thank you, bye bye.